अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता। ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा टेस्टी और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी भी बनता है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है, कम इंग्रेडिएंट्स में बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कप गेहूं का आटा लिया है, उसे ट्रांसफ़र कर लिया है बाउल में। हाफ टी स्पून नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टी स्पून अजवाइन, इससे इसका फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। फोर से फाइव टीस्पून koking ऑयल, आप कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं जिसकी स्मेल स्ट्रॉन्ग ना हो। मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है, अगर आप चाहें घी का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। उसके बाद हमें एक अच्छा सा डो बना के तैयार कर लेना है। मैंने नॉर्मल पानी से एक अच्छा सा डो बना के तैयार किया है। ये डो ना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाना है और ना ही ज़्यादा हार्ड बनाना है, मीडियम डो बनाना है। जैसा कि हम पराठे के लिए डो बनाते हैं वैसे ही हमें बना के तैयार कर लेना है। तो इसे मैंने काफ़ी अच्छे से गूंद लिया है। तो ये एक अच्छा सा डो बन के रेडी हो चुका है। अब इसे रख देते हैं एक साइड पे, अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तीन से चार मीडियम साइज़ प्याज थी जिसे बारीक चॉप कर लिया था, उसे ट्रांसफ़र कर दिया है बाउल में। प्याज की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, जिस हिसाब से आप नाश्ता बनाएंगे उसी हिसाब से आप सभी चीज़ों को कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा कप मैंने लिया है चने का बेसन। चने के बेसन को अच्छे से छान कर इस्तेमाल करना है। नौ से दस हरी मिर्च, ये मैंने थोड़ा स्पाइसी बनाया है इसलिए नौ से दस लिया। आप तीखा पसंद नहीं करती, कम कर सकती हैं। हाफ टी स्पून नमक, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon chaat masala. Simple मसाले हैं जो कि हर किचन में, हर घर में आसानी से मिल जाते हैं। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। तो अभी ये स्टफिंग आपको देखने में ड्राई ड्राई सी लग रही है क्योंकि प्याज को मैंने पहले ही वॉश किया था, काटने के बाद इसे वॉश नहीं किया है। और प्याज के अंदर नमी होती है, मॉइस्चर होता है, जिससे कि वो पानी को रिलीज़ करती है और जो ये स्टफिंग बनाएंगे हल्की सॉफ्ट हो जाएगी। इसलिए मैंने कोई पानी वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल का इस्तेमाल कर सकती हैं। मैंने थोड़ा सा अचार लिया था, आम का अचार है, अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो आप उसे अच्छे से मिक्स करने के बाद एक साइड पे रख दिया है। तो चलते हैं डो को चेक करते हैं। डो भी अच्छे से सेट था। तो सबसे पहले हम पेड़े बना लेंगे। तो बाकी के पेड़े को बना के मैंने तैयार कर लिया है। तो सबसे पहले एक पेड़ा उठाएंगे। अब इसे हम अच्छे से मैशर की हेल्प से थोड़ा सा प्रेस करेंगे जिससे कि एक चिपटी सी रोटी बनके तैयार हो जाएगी। इसको बनाने के लिए हमें बेलन वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीका है, बहुत ही आसानी से ये रेसिपी आप बना सकते हैं और बहुत ही अच्छी और यूनिक सी डिज़ाइन बनके तैयार होती है। तो देखें दोस्तों, इसे मैंने बहुत ही अच्छे से प्रेस कर लिया है, काफ़ी आसानी से प्रेस भी हो जाते हैं। तो ये देखिए लगते बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको लग रहा होगा तो आप थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर सकते हैं या थोड़ा सा आटे को डस्ट कर सकती हैं। तो हाफ टी स्पून के करीब हम स्टफिंग उठाएंगे और बीच में रखेंगे और इस तरीके से इसे हम पैक कर लेंगे। तो ये नाश्ता की डिज़ाइन आप देखिए बहुत ही अलग है और बहुत ही अच्छी लगती है। बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही सिंपल तरीके से डिज़ाइन बनके तैयार हो जाती है। आपको बेलन वगैरह चलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बाकी के नाश्ते को इस तरीके से मैंने बना के तैयार कर लिया है। तो आप देख सकते हैं नाश्ता देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो बाकी के नाश्ते को इसी तरीके से मैंने बना के तैयार कर लिया है। तो अगर आप चाहें इस नाश्ते को इस तरीके से बना के फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं, जिससे कि बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और जब भी आपको बनाने का दिल करे आप निकालें और फ्राई करें। तो गैस पे मैंने पहले ही से ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, जो कि अच्छे से गर्म हो चुका था। गैस का फ्लेम मीडियम है। उसके बाद वन बाय वन करके सभी नाश्ते को डाल देंगे और इसे क्रिस्पी होने तक के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे। ध्यान रहे दोस्तों, आपको हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं फ्राई करना है, वरना नाश्ता ऊपर से क्रस्प हो जाएगा, अंदर से सॉगी रहेगा और खाने में मज़ा नहीं आएगा। इसलिए आप कोई भी फ्राई वाली चीज़ बनाएं तो गैस का फ्लेम मीडियम करें और आराम से उसे कुछ टाइम देने के बाद ही फ्राई करें, जिससे कि आपका नाश्ता काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो एक साइड से एक से डेढ़ मिनट हो चुके थे, अच्छे से कुक हो चुका था, तो हम इसे पलट देंगे वन बाय वन करके सभी नाश्ते को और दूसरी साइड भी एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। टोटल तीन से चार मिनट हमें फ्राई करने में लगते हैं और ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा टाइम के लिए क्रिस्पी बने रहते हैं। अगर आपको बच्चों के बच्चों के लंच बॉक्स में देना हो तो भी आप इस तरीके से बना के दे सकते हैं, क्योंकि ये नाश्ता मैंने चने के बेसन और गेहूं के आटे से बना के तैयार किया है, जो कि दोनों ही काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो इस तरीके से अगर बच्चों को बना के देंगे तो बच्चे बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करके खाएंगे और टिफ़िन बिल्कुल भी बचा के नहीं आएंगे, सारी टिफ़िन फिनिश करके आएंगे और दोबारा से डिमांड करेंगे कि यही हमें चाहिए। तो आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करें। वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर करें और लाइक ही आप लोग की तरफ से हमारे लिए इनाम होता है और हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है और उसी से मोटिवेट होकर आप सबके लिए एक अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं। हमेशा मेरी यही कोशिश होती है कि मैं आप सबके लिए सिंपल से सिंपल वीडियो लेकर आऊँ, जो कि आपके किचन में, आपके घर में जो चीज़ें अवेलेबल हों आप उसी से एक अच्छा सा नाश्ता बना के तैयार कर सकें और फैमिली फ्रेंड के साथ इंजॉय कर सकें। तो देखें दोस्तों, तीन से चार मिनट में ये अच्छे से नाश्ता कुक हो चुका है, फ्राई हो चुका है। तो हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ऑयल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, आप देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नाश्ता कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है। तो बाकी के नाश्ते को भी निकाल लेते हैं और इसे हरी मिर्च के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आप चाहें ग्रीन चटनी टोमेटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकती हैं, लेकिन इसका स्वाद ग्रीन चटनी के साथ ज़्यादा ही मज़ा आता है। तो आप इसकी क्रिस्पीनेस सुने, कितना ज़्यादा क्रिस्पी है, बहुत ही ज़्यादा गर्म नाश्ता है, हाथों में बिल्कुल भी पकड़ने में नहीं आ रहा है, जल रहा है। तो मैं इसको कट करके दिखा रही हूँ। ये देखें दोस्तों, बहुत ही क्रिस्पी है। तो आप लोग भी बनाएं, इंजॉय करें। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मैं मिलूँगी इंशाअल्लाह ऐसी ही आसान वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।